कई लोगों को राष्ट्रीय महिला दिवस को लेकर भ्रम होता है कि वह 8 मार्च को होता है, लेकिन 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है। हालांकि भारत में इस दिन को फरवरी में मनाया जाता है। राष्ट्रीय महिला दिवस को फरवरी में आज के दिन मनाने की खास वजह यह है। यह वजह जुड़ी है भारत की प्रमुख महिला स्वतंत्रता सेनानी से। यहाँ बात हो रही है भारत कोकिला सरोजिनी नायडू की। सरोजिनी नायडू से राष्ट्रीय महिला दिवस का गहरा नाता है। सरोजिनी नायडू भारत की प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी व कवयित्री हैं। उन्हें भारत कोकिला यानी नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। इतना ही नहीं, वह आज़ाद भारत की पहली महिला राज्यपाल भी रही हैं। ब्रिटिश सरकार के खिलाफ देश को आज़ादी दिलाने के लिए हुए स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी भूमिका महत्वपूर्ण है। वह हर महिला के लिए प्रेरणा है, लेकिन राष्ट्रीय महिला दिवस को आज ही के दिन मनाने के पीछे क्या वजह है, इस दिन का इतिहास और क्या महत्व है, यह भी सभी को जान लेना चाहिए। तो आइए जानते हैं राष्ट्रीय महिला दिवस का इतिहास, कब हुई इस दिन को मनाने की शुरुआत, महत्व और सरोजिनी नायडू से नाता। भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 13 फरवरी के दिन मनाया जाता है। यह 8 मार्च को मनाए जाने वाले महिला दिवस से अलग है, क्योंकि उस दिन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है और 13 फरवरी को भारत का महिला दिवस होता है। कब मनाया जाता है राष्ट्रीय महिला दिवस? राष्ट्रीय महिला दिवस सरोजिनी नायडू को समर्पित है। सरोजिनी नायडू का जन्म 13 फरवरी अठारह को हुआ था। वह बचपन से बुद्धिमान थी। जब सरोजिनी नायडू 12 साल की थी तब से उन्हें कविताएं लिखनी शुरू कर दी थी। बाद में स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया, देश की आज़ादी और महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष किया। आज़ादी के लिए बाद सरोजिनी नायडू को पहली महिला राज्यपाल बनाने का भी मौका मिला। उनके कार्यों और महिलाओं के अधिकारों के लिए उनकी भूमिका को देखते हुए सरोजिनी नायडू के जन्मदिन के मौके पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। कब से हुई राष्ट्रीय महिला दिवस की शुरुआत? जब देश को उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली तो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनने का गौरव एक महिला को प्राप्त हुआ। वह महिला सरोजिनी नायडू थी। बाद में साल 2014 में सरोजिनी नायडू की जयंती को राष्ट्रीय महिला दिवस के तौर पर मनाने की शुरुआत की गई। सरोजिनी नायडू को क्यों कहते हैं भारत कोकिला? वैसे तो सरोजिनी नायडू के नाम पर कई उपलब्धियां हैं, लेकिन साहित्यिक योगदान पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। उन्होंने कई कविताएं लिखी, कुछ कविताएं तो पाठ्यक्रम में भी शामिल की गईं, क्योंकि वह बहुत ही मधुर स्वर में अपनी कविताओं का पाठ किया करती थी। इसी कारण सरोजिनी नायडू को भारत कोकिला कहा जाता था। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।